Mumbai police ने Chinchpokli से दो लोगों को गिरफ्तार किया है, जिन्होंने महिला चेंजिंग रूम में कैमरा फिट किया हुआ था। दरअसल Chinchpokli में हाल ही में एक गारमेंट्स एग्जीबिशन हुआ। इस एग्जीबिशन में महिला चेंजिंग रूम में पुलिस को कैमरा मिला है। मामला Kalachowki पुलिस थाने का है। पुलिस ने कहा है कि कैमरे के फुटेज की जांच से पता चला है कि आरोपियों ने कई महिलाओं की रिकॉर्डिंग भी की है। घटना का पता उस वक्त चला जब 20 साल की एक लड़की को चेंजिंग रूम में लगे कैमरे पर नजर गई, जिसके बाद उसने पुलिस को मामले की जानकारी दी। आरोपी की पहचान Usha Creations के Jaipal Jain और Nilesh Dedia के तौर पर हुई है। पुलिस ने कहा कि Chinchpokli के वेलजी लखमशी नप्पू हॉल में शुरू हुई एग्जीबिशन में शिकायतकर्ता अपनी मां के साथ कपड़ों की खरीदारी करने गई थी। कुछ कपड़े चुनने के बाद उसने अटेंडेंट से चेंजिंग रूम के बारे में पूछा तो उसने बांस की छड़ियों से बने एक अस्थायी ढांचे की ओर जाने को कहा। चेंजिंग रूम चारों ओर से कपड़े के बड़े टुकड़ों से ढका हुआ था। कपड़े ट्राई करते हुए शिकायतकर्ता ने ऊपर की ओर देखा कि चेंजिंग रूम ऊपर से पूरी तरह से खुला हुआ है और दीवार पर लगे एक सीसीटीवी कैमरे को नीचे सीधे चेंजिंग रूम में रखा गया था। पुलिस ने आगे कहा कि शिकायतकर्ता ने पहले एग्जीबिशन के ऑर्गेनाइजर से संपर्क किया, लेकिन उन्होंने उसकी बात मानने से इनकार कर दिया, जिसके बाद शिकायतकर्ता पुलिस स्टेशन गई। आयोजन स्थल पर पुलिस की एक टीम भेजी गई और ऑर्गेनाइजर ने Video दिखाया। इसमें चेंजिंग रूम में कपड़े बदलने के दौरान की गई महिलाओं की रिकॉर्डिंग मिली। इसके बाद पुलिस ने तुरंत डिजिटल Video रिकॉर्डर को जब्त कर लिया। पुलिस ने शिकायतकर्ता का बयान दर्ज किया और मंगलवार देर रात Jaipal Jain और Nilesh Dedia के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की है। बुधवार को गिरफ्तार कर इन दोनों पर भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ चौवन सी के तहत मामला दर्ज किया गया है।